हम सब के जीवन में एक समस्या अवश्या आती है कि किसके समक्ष जुका जाए और किसके समक्ष ना जुका जाए अधिकतर लोग ये कहते हैं कि एक स्वाभी मानी किसी के समक्ष नहीं जुकता तो कुछ लोग ये कहते हैं कि जिसका आकार बड़ा होता है वो जुका हुआ है विभिन् मत हैं इस विषय में परंतु सत्य क्या है? क्या आपने कभी सत्य को जानने का प्रयास किया? विचित्र पहेली है ना वास्तविक्ता में ये सब परस्थिती जन्य है परस्थिती के अनुसार जुकना भी उचित है और परस्थिती के अनुसार ना जुकना भी यदि आपको ऐसा लगे कि ये बात अनुचित है, आपके मन, आपकी आत्मा से ये स्वर उठे कि ये अनुचित है, तो ना जुकिए, ऐसा करना आपकी आत्मा को उठा देगा और यदि आपको ऐसा लगे कि किसी की बात उचित है, परंतु अपनी आयू, अपने पद, अपने अहंकार के कारण उस बात को आप मान नहीं पा रहे, तो तुरन नदमस्तक हो जाई, तुरन जुक जाई, चुकि ऐसा करने से आपके अहंकार का आकार कम हो जाएगा, और आपक व्यक्तित्व का कद और बढ़ जाएगा, हो जाएगा, तुरन जुकि भर अान से आपक जाएगा, जि एसा हो जिर से अねपक जाएगा, आपको जो गुकि एज को जाएगा, जि आपको जाएगा, इसा कर 我的 एatmayı कर उड़ो, जो जाएगा, भातने याचित्वार, मान जाएगब जाएगा, झाल झाल